अपर्णा यादों के समाजवादी पार्टी छोड़ कर बीजेपी में जाते ही रिष्टों की तलखी सरे आम हो गई और मुलाहिम सिंग यादों के परिवार के जगडे प्रेस कॉन्फरेंस में बताई और सुलजाई जाने लगे अपर्णा यादव के बीज़ेपी में शामल होने के बाद अखिलेश यादव ने बहुत सधे हुए अंदाज में तल्ख टिपड़ियां की अखिलेश ने कहा कि नेता जी ने अपरणा को समझाने की काफी कोशिश की लेकिन वो नहीं मानी अपरणा यादो को बढ़ाई दूगा समाजवादी विचार धारा का विस्तार हो रहा है हमारी विचार धारा वहाँ फैलेगी लेकिन इसके दूसरे तरफ अखliश यादो के गुर्गे ने अपर्श यादो के बेह度 शर्मनाँक तरीके से हमला किया समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता ने तो अपर्णा यादों को मुलाइम सिंग यादों की बहु और उनके पती प्रतिक यादों को बेटा तक माँने से इंकार कर दिया अखलीश यादों ने अपर्णा यादों के राष्ट्रवाद वाले बयान का भी जवाब दिया मैं खुद मिलिटरी स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ, बचपन मैंने मिलिटरी स्कूल में बताया है, हमारे साथ के लोग सीमा पर खड़े हैं, सापा के लोगों को और मुझे बीजेपी सर्टिफिकेट ना दी, अखिलिश ने कहा कि हम बीजेपी का विकेट नहीं गिरा रहे, च समाजवादी पाटी अंदर से काफे हिली हुई है, यही वजह है कि पाटी के प्रवक्ता ने अपरना यादो पर निशाना साधना शुरू कर रखा हुआ है, उन्होंने अपरना यादो को यादो परिवार की बहु मानने से मना किया है, समाजवादी पाटी के प्रवक्ता औ एक ही बेटा है और वो हैं हम सबके महभूब नेता आदरने अखिली श्यादव जी और नेता जी की एक ही बहु है जिनका नाम है आदरने डिम्पल भावी बाकी नेता जी का कोई पुत्र नहीं जिनकी रगों में नेता जी का खोन दोडता हो जिसका डेने नेता जी के हो जब क समाजवादी पाटी लोग सबसे निपटना जानते हैं अब जिसको दल में जाना हो जाए लेकिन अखिलेश यादो को मुख्य मंत्री बनने से साज़िशे नहीं रोक पाएंगी अपने अन्य पोस्ट में फक्रुल ने अखिलेश यादो और डंपल यादो की तस्वीर साज़ा करते हुए उन्हें मुलायम सिंग यादो का असली बेटा और बहु बताया अपने एक पोस्ट में फक्रुल ने अपरना यादो को अपमानित करने के लिहाद से लिखा कि समाजवादी पाटी आज अपरना बिष्ट के जाते ही शुद्ध हो गई समाजवादी पाटी किसी को हराने के लिए टेकेट नहीं देगी जाहें अंदर का हो या बाहर का लंबे समय से पीएम मोदी और सीएम योगी की पुशनसक रही अपरना यादों ने भारतिय जुनता पाटी को जोईन किया है भाजपा की सदस्ता लेने के साथ ही उन्होंने राश्टर धर्म को सबसे उपर बताया जब उनसे सवाल पूछा गया कि क्या अखले शादों उनकी उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाएं तो इस पर अपरना यादों ने कहा कि मैंने हमिशा राश्टर को धर्म माना है यह मेरी नई पारी है मैं पीए मोधी और सीएम योगी से बहुत प्रभावित हो उनकी नितिया मुझे नैतिक रूप से पसंद आती है इसलिए मैंने बीजेपी जोइन की ब्यूरो रिपूर्ट निउस अफ इंडिया